Hello dear student, episode two में आपका स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है साइकोलॉजी बिल्डअप कैसे करें और मार्केट के अंदर ये साइकोलॉजी जो है कितना कामकाज करती है, आखिर साइकोलॉजी का क्या रोल है मार्केट के अंदर। तो चलिए पहले विस्तार रूप से इसे जान लेते हैं। देखिए डियर स्टूडेंट, साइकोलॉजी जो हमारा होता है ये मार्केट के अंदर हमारा नब्बे परसेंट कामकाज करती है और दस परसेंट जो है हमारा indicator, technical analysis, chart pattern, candle stick pattern, ये तमाम चीज़ें जो है साइकोलॉजी के बाद जो है कामकाज करती है। तब जाके हमारा जो मार्केट में जो सेटअप बनता है हंड्रेड परसेंट। तो साइकोलॉजी हमारे को जो है ये दर्शाता है जो कि हमारा मार्केट का डायरेक्शन क्या है, हमारे को अनुभव क्या है, हमारे को जानना क्या है। तो सारा चीज़ जो है साइकोलॉजी पे ही डिपेंड है। तो चलिए जानते हैं इसे हम विस्तार रूप से। तो देखिए दोस्तों, एक एक्सपर्ट ने किया था एक ड्रग एक्टिव दिमाग का एक एमआरआई। उस एमआरआई को जब किया गया, उसके स्कैन, दिमाग को जब उसका स्कैन किया गया तो उसमें एक ऐसा चीज़ महत्वपूर्ण निकल के आ गया डियर स्टूडेंट, जो कि मैं आप लोगों को बता देता हूँ। उसके दिमाग के अंदर एक रोमांच निकल के आया, एक रोमांच निकल के आया। वो रोमांच क्या है वो भी आप लोग जान लो। साइकोलॉजी जो होता है हमारा, देखिए हमारा जो साइकोलॉजी होता है मार्केट के अंदर, जैसे कि हम कोई ट्रेड लेते हैं, शेयर खरीदते हैं या शेयर बेचते हैं, तो उसमें जो क्या होता है हमारा माइंडसेट जो है, जैसा हम माइंडसेट रखेंगे उस प्रकार से ही हम कामकाज करेंगे। अब मान के चलिए हम मार्केट के अंदर चले गए और जब ही सौ दो सौ बना, हम सोचेंगे नहीं यहाँ से तो मार्केट गिर जाएगा, हम जो है एग्जिट हो जाते हैं। और जब वो आपके निकलने के बाद और जब वो ऊपर भागने लग जाती है तो हमारा वहाँ पे जो क्या है साइकोलॉजी बिल्कुल जीरो हो जाता है। और उसके बाद हम क्या करने लगते हैं, ओवर ट्रेड। फिर उसके बाद जब हम उसको बाई कर लेते हैं, उसके बाद क्या होता है, मार्केट फिर नीचे आने लग जाती है। फिर जब मार्केट नीचे आने लग गई फिर हमारा लॉस हो जाएगा। उसके बाद फिर जब ऊपर जाने लगती है फिर हम उसमें ट्रेड ले लेते हैं, तो वहाँ पे हमारा साइकोलॉजी बिल्कुल ही ख़राब हो जाता है। तो साइकोलॉजी को जो है आपको माइंडसेट करने के लिए सबसे बड़ी चीज़ क्या है, माइंडसेट करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा एक ट्रेड करें, उससे भी ज़्यादा दो, दो से ज़्यादा ना करें। अगर आपका आज एक हज़ार का लॉस हो जाता है तो आप ऐसा करिए, किसी फ्रेंड के साथ या किसी परिवार वालों के साथ आप बाहर चले जाइए, कहीं टूर पे चले जाइए, हैं, मार्केट के अंदर घूम के आइए, ताकि जो आप, आपका जो है माइंडसेट वहाँ पे जो है डेवलप हो और माइंडसेट आपका जो है बिल्कुल सही रहे। और उसके बाद आप एक दो घंटे के बाद आइए, उसके बाद अगर आप ट्रेड लेंगे तो आपका माइंडसेट बिल्कुल ही एक्टिव रहेगा। जब भी आपका लॉस हो जाता है वहाँ पे आपका जो माइंडसेट है ना, आप कितना मर्जी एक्सपर्ट बन जाएंगे, जितना मर्जी आप सीख लीजिए, कुछ भी नहीं काम काज करेगा जब तक आपकी जो साइकोलॉजी बिल्डअप नहीं होगी। और यही सबसे बड़ा रोल दिखाता है मार्केट के अंदर। तो देखिए, इसके अंदर आपको कई चीज़ें सीखने को मिलेगी। क्या मिलेगी? कई चीज़ें सीखने को मिलेगी। एक तो आपका हैबिट ऐसा बन जाएगा, अगर आपका लॉस भी होगा तो आप उन चीज़ों को इग्नोर करोगे, आपका जो माइंडसेट है बिल्कुल ही सही रहेगा और आपका जो है ओवर ट्रेडिंग से भी बचाएगा, ठीक है। तो इसीलिए जो हमारा साइकोलॉजी जो होता है वो नब्बे परसेंट मार्केट के अंदर कामकाज करती है, ठीक है ना डियर स्टूडेंट। क्योंकि अगर मान के चलिए हमने दस हज़ार से ट्रेडिंग स्टार्ट किया और उसके अंदर जो है हमने पाँच हज़ार लॉस कर लिया, उसके बाद हम करेंगे over trade. Over trade means यानी कि एक बार लॉस किया हम, तो जो हमारा सही ट्रेड था, जो हमारे फेवर में जाने वाला था, हमने तो उसको दो तीन सौ में निकाल दिए, ठीक है डियर स्टूडेंट। और उसके बाद जब मार्केट जब ओवरबोर्ड में हो गई, ओवरबोर्ड में होने के बाद हमने दोबारा मार्केट को तेज़ी देखते हमने एंट्री ले लिया। वहाँ से क्या हो जाता है मार्केट, देखिए मार्केट के अंदर क्या होता है, जैसे हम बाई कर लिए तो सेल तो करेंगे ना, तभी तो। अगर मान के चलिए हमने कोई माल खरीदा, माल बेचेंगे तभी तो हमें प्रॉफिट होगा। ऐसा तो है नहीं हमने माल खरीदा दो रुपये में और दो रुपये में बेच लिया, ठीक है ना। तो इसीलिए जो है माइंडसेट के जो है पहले आप लोग बिल्डअप करिए। माइंडसेट हमारा नब्बे परसेंट कामकाज करती है मार्केट के अंदर। साइकोलॉजी ऐसा चीज़ है, आप जानते ही हैं, जो मनोविज्ञान है हमारा, उस सबसे बड़ा जो है हमारा मार्केट के अंदर रोल प्ले करता है। तो इसीलिए डियर स्टूडेंट, आप लोग अपने साइकोलॉजी को जो है बिल्कुल एक सेटअप बना के रखिए। आप एक चीज़ दिमाग के अंदर फिट कर लीजिए, हमें दो ट्रेड करना है, दो ट्रेड से एक्स्ट्रा नहीं करना है। और मेरी सलाह माने तो आप दिन में एक ही ट्रेड करें एक दिन के अंदर, दूसरा ट्रेड तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उसके अंदर क्या हो जाता है, हमारा माइंडसेट ख़राब हो जाता है। अब मान के चलिए हम पूरा दिन थक जाते हैं, रात को रिलैक्स होकर के सो जाते हैं, जब सुबह में उठते हैं तो हमारा माइंडसेट कैसा होता है, एक चहकती खिलती मुस्कान भरे हैं चेहरे पर जो है पूरा फूल ही फूल खिलता है, ठीक है। तो वैसे ही हमारा साइकोलॉजी होता है जो मार्केट के अंदर नब्बे परसेंट रोल करता है। तो डियर स्टूडेंट, ये जो है चीज़ें आप लोग इसे लिख लें। अगर आप लोगों को एक बार में ना समझ में आया तो बार-बार रिपीट करके इसको देखें, ताकि आपको जो है अच्छे तरीके से साइकोलॉजी के बारे में जो है ज्ञान मिले। ऐसा नहीं आपने एक बार देखा और दूसरे बार उसको जो है देखा ही नहीं। देखिए, सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, अभ्यास। जब तक आप किसी चीज़ की अभ्यास नहीं करोगे तो आप लोग कुछ मर्जी सीख लो, जितना मर्जी आप लोग सीख लो, बट आप लोग नहीं सीख पाओगे, क्योंकि आपका वहाँ पे जो है रोमांच कम हो जाएगा। जब आपका रोमांच कम हो जाएगा तब आप लोग जो है कुछ भी नहीं कर पाओगे, इतना मैं गारंटी देता हूँ इस बात का। तो इसीलिए जो आपका जो साइकोलॉजी जो है वो ध्यान पूर्वक से रखना है, और साइकोलॉजी हमारा मार्केट के अंदर सबसे बड़ा रोल जो है अदा करता है। डियर स्टूडेंट, आप लोगों को नहीं पता होगा, जब हमारा मार्केट के अंदर आप लोग खुद देखे होंगे, मार्केट के अंदर अगर एक बार लॉस हो जाता है तो हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे ओवर ट्रेड। जब ओवर ट्रेड करते हैं तो एक बार जो है हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, दूसरे बार हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, उसको रिकवर करने के लिए जब हम बार-बार जाते हैं ना, तो वहाँ पे जो है हमारा साइकोलॉजी बिल्कुल ही ख़राब हो जाता है। क्यों हो जाता है? हमारे दिमाग के अंदर एक ही चीज़ फीड हो जाता है, नहीं हमें तो कवर करना है, हमें तो कवर करना है, बट ऐसा होता नहीं है, क्योंकि हमारे अंदर एक ग्रीडीपन, एक लालच आ जाता है, जिसके वजह से हम लोग कई सारा जो है पैसे नुकसान कर बैठते हैं मार्केट के अंदर। तो ऐसा कभी भी ना करें, अपना माइंडसेट जो है उसको डेवलप करें, माइंडसेट को ऐसा बनाएँ जो ताकि आपका दिल जितना, दिमाग जितना भी आपको उस्काए, बट आप वो चीज़ को ना करें। तो डियर स्टूडेंट, आज के अध्याय में इतना ही। अब जो हमारा तीसरा अध्याय होगा उसके अंदर आप लोगों को अच्छी और बेस्ट चीज़ें सिखाई जाएगी, जो कि हमारा बेसिक होगा, और उसके बाद आप लोगों को एडवांस लेवल में हम सिखाएंगे। तो जय हिंद, वंदे मातरम। डियर स्टूडेंट, हमारे क्लास में OPTION TRADING TECHNICAL ANALYSIS में आपका स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट, आज जो मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूँ ये हमारा अध्याय पहला अध्याय है, और ये जो है शेयर मार्केट के अंदर आप लोगों को 90% कामकाज करेगी और 10% जो है आपका अदर चीज़ें कामकाज करेगी। तो ये चीज़ें जो है हम सीखने से पहले आप लोगों से एक चीज़ कह देना चाहता हूँ, जैसे हम जीरो से लेके ग्रेजुएशन तक स्टडी करते हैं, स्ट्रगल करते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें डेली प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला। तो आप लोग जो है वीडियो देखिए, बार-बार देखिए, अगर आप लोगों को डाउट लगे तो आप लोग मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए सीखते हैं। जो हमारा मार्केट का नाइन सीक्रेट है वो मैं आप लोगों को पूरे एग्जाम्पल में विस्तार से एकदम क्लियरली समझाता हूँ। हम जब जीरो से लेके ग्रेजुएशन तक जब स्टडी करते हैं तभी उसका एग्ज़ाम दे पाते हैं, अदरवाइज़ हमारा रिपेयर आ जाता है या तो हम फेल हो जाते हैं बिल्कुल सारे सब्जेक्टों में, ठीक है। तो इसीलिए ध्यानपूर्वक से सुनिएगा ताकि आप लोगों को जो चीज़ सिखाऊं वो अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो चलिए क्या है ये सीक्रेट समझते हैं। देखिए डियर स्टूडेंट, पहला जो हमारा सीक्रेट है ट्रेडिंग सेटअप। मीन्स क्या, ट्रेडिंग सेटअप हमें बना के रखना है ऐसा जैसे कि कहाँ पे एंट्री लेना है और कहाँ पे एग्जिट करना है। मान के चलिए आप किसी मंदिर के अंदर जाते हैं, जब आपको मेन द्वार नहीं पता है, मेन गेट नहीं पता है, तो आप लोग अंदर कैसे जाओगे? बाय the way आप लोग अंदर चले भी गए तो आप लोगों को ये नहीं पता है हमें निकलना कहाँ से है और आप लोग फिर निकल नहीं पाओगे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाया। तो सबसे पहले हमारा जो ट्रेडिंग सेटअप होगा, हमारा एंट्री कहाँ पे लेनी है और एग्जिट कहाँ पे करनी है, ठीक है। सेकंड हमारा आता है ट्रेडिंग इज बिजनेस, ठीक है। जो सेकंड रूल है हमारा, ट्रेडिंग इज बिजनेस. अगर ट्रेडिंग में आप गैम्बलिंग करोगे तो हमेशा ही लॉस खाओगे। ट्रेडिंग को गैम्बलिंग मत समझिए, क्योंकि गैम्बलिंग समझने से आपका जो साइकोलॉजी है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है। क्योंकि अगर आपका एक बार लॉस होगा, दोबारा आप एंट्री करोगे उसको रिकवर करने के लिए, तब जो अगर रिकवर नहीं होगा उसके बाद फिर आप एंट्री लोगे तो आप 10 के बदले में 20 वहाँ पे जो है लॉस कर बैठोगे, और उसके बाद जो है आप लोन लोगे या किसी से उधार पकड़ोगे तो उसमें क्या है आपका नुकसान होगा। तो ट्रेडिंग को एक बिजनेस की तरीके समझिए और बिजनेस जैसे चलता है उसी तरीके से ट्रेडिंग को भी चलाइए। तीसरा पॉइंट, जो तीसरा सीक्रेट है हमारा, इमोशन को कंट्रोल करिए। जैसे मार्केट ऊपर की ओर जा रही है या फिर नीचे की ओर आ रही है, तो इसका मतलब ये नहीं है जो हम जो है वहाँ पे जो है एकदम से ट्रेडिंग ले लें। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप लोगों को समझाता हूँ, जैसे मार्केट ऊपर गई, ठीक है, उसके बाद हल्का डिप लेगा, उसके बाद ही ऊपर जाएगा। जैसे हम लोग कहीं पे सांस लेते हैं ना, सांस, उसी तरीके का मार्केट का बिहेवियर होता है। तो अपने इमोशन पे कंट्रोल करें, ये नहीं बहकावे में आकर के हम ट्रेड लेंगे, हमारा वहाँ पे नुकसान होगा, ठीक है। अब चौथा आता है मार्केट का ट्रेंड। मार्केट में हमेशा आपको न्यूट्रल चलना है। न्यूट्रल मीन्स ना कॉल साइड तरफ चलना है ना पुट साइड तरफ चलना है, बिल्कुल न्यूट्रल रहना है। मार्केट की ट्रेंड क्या है, मार्केट साइडवेज है, मार्केट के अंदर जो है तीन चीज़ होता है। मैं आपको जो पहला अध्याय है इसमें आप लोगों को सिर्फ सीक्रेट बता रहा हूँ, बाकी इन चीज़ों पे आप लोगों को जो है अलग से मैं समझाऊंगा, अध्याय टू में समझाऊंगा, ठीक है। तो पहले जो है आपको मार्केट का ट्रेंड समझना है, मार्केट किस दिशा में जा रही है, मार्केट अप ट्रेंड में है, डाउन ट्रेंड में है या फिर साइडवेज में है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप नोट डाउन भी करते रहिए और उसके बाद वीडियो को बार-बार देखिएगा ताकि आप लोगों को समझ में आए, ठीक है। पांचवा पॉइंट है हमारा मार्केट एडिक्शन, मतलब मार्केट के अंदर हमें किसी चीज़ का लत नहीं लगाना है। लत मीन्स आप समझते हो, जो हमें आज ट्रेड करना ही है, ऐसा नहीं। अगर मार्केट का ट्रेंड अगर सही नहीं है, मार्केट साइडवेज में है, तो हमें ट्रेड नहीं लेना है, ट्रेड को इग्नोर करना है। ये नहीं जो हम वहाँ पे लत लगा लें, जैसे किसी को शराब की नशे की आदत होती है, किसी को सिगरेट की नशे की आदत होती है, तो वो एक तरीके से लत हो जाता है, वो उसके बिना रह नहीं पाता है। तो हमें ट्रेडिंग को लत नहीं लगाना है, बस हमारा जहाँ सेटअप बनेगा हम वहीं पे जो है ट्रेड लेंगे। सिक्स पॉइंट, छठवां पॉइंट हमारा आ जाता है लर्निंग TECHNICAL ANALYSIS, यानी कि जो हमारा चार्ट पे है, जो TECHNICAL ANALYSIS है, जो चार्ट हमारा कह रहा है, उस पे जो है हमें 85% विश्वास करना है और उस पेशेंस के हिसाब से हमें ट्रेड लेना चाहिए। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है TECHNICAL ANALYSIS करना चाहिए, तभी जा कर के हमारा जो है ट्रेड पास होगा, अन्यथा फेल होगा, ठीक है। सातवां नंबर आता है हमारा ट्रेडिंग साइकोलॉजी, ठीक है। ये साइकोलॉजी जैसे कि मान के चलिए जो हमारा मनोविज्ञान है, ट्रेडिंग लेते समय हमारा जो मनोविज्ञान है वो बिल्कुल हमारे डायरेक्शन में रहना चाहिए। ये नहीं जो हमें लगता है, कोई भी चीज़ लगता नहीं, यानी कि हमें उस चीज़ों को संभाल के रखना, अपने साइकोलॉजी को शांत माइंड से रखना। जैसे कोई हमने ट्रेड ले लिया तो उस पर भरोसा रखना है, जो हमारा ये रिवॉर्ड देगा या फिर हमें लॉस देगा, ठीक है। तो सबसे पहले जो है आप लोग जो है अपनी साइकोलॉजी को जो है शांति माइंड से, ठंडे दिमाग से जो ट्रेडिंग में बैठे हैं तो अपनी साइकोलॉजी को जो है कंट्रोल में रखें, ताकि जो है आपका जो है लॉस बिल्कुल कम हो और प्रॉफिट ज़्यादा हो। तो चलिए आठवां पॉइंट, रिस्क मैनेजमेंट आप अपने अंदर रखें। जैसे कि आपका सैलरी दस हज़ार है तो मार्केट के अंदर उसका टेन परसेंट लगा, यानी कि एक हज़ार। एग्जाम्पल दे रहा हूँ आप लोगों को, ये नहीं जो आपका सैलरी दस हज़ार है और आप दस के दस अगर मार्केट के अंदर लगा दोगे तो आपका घर नहीं चलने वाला। इसीलिए जो ट्रेडिंग को करने से पहले अपना रिस्क मैनेजमेंट जो है उसको कंट्रोल करें। अगर दस हज़ार है तो उसमें से एक ही हज़ार लगाएं ताकि आपका नौ हज़ार बचा रहे, तो आगे आपको ट्रेडिंग में भी काम आएगा और घर भी आपका चलता रहेगा और कहीं से कोई नाराज़गी नहीं मिलेगी। अब हमारा लास्ट पॉइंट और सबसे मेजर सीक्रेट जो कि हमें मार्केट के अंदर ये हमारे कैपिटल को बचा के रखता है, जो कि है स्टॉप लॉस। देखिए, कोई भी शेयर खरीदने से पहले आप इंडेक्स में काम करें या स्टॉक में काम करें तो स्टॉप लॉस ज़रूर लगाएं अपने रिस्क के मुताबिक। मान के चलिए मुझे बीस रुपया झेलने का शक्ति है तो मैं बीस रुपया का ही स्टॉप लॉस लगाऊंगा। ऐसा नहीं बिना स्टॉप लॉस का लगाएंगे, मार्केट नीचे जा रही है या ऊपर जा रही है, हम वहाँ पे बिना स्टॉप लॉस का काम करेंगे तो हमारा नुकसान ही होगा, प्रॉफिट नहीं होगा। जैसे हमारा क्षमता है पाँच सौ रुपये की तो हम वहाँ पे पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगाएंगे ताकि अगर हिट भी होगा तो हमें चैन से नींद भी आएगा और चैन से हम खाना भी खाएंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट ये हमारा लास्ट और मेजर सीक्रेट था जो कि आप लोगों को उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ आ गया होगा। हमारा जो नौ सीक्रेट थी वो आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट अध्याय में, यानी कि दूसरी अध्याय में। जय हिंद, वंदे मातरम।